Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान सिंगल कलर का पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents sweater, ladies sweater, girls sweater, baby sweater के ऑल प्रोजेक्ट में। इसके अलावा आप इसको कैप, ब्लैंकेट आदि में भी अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए हमारे पैटर्न का बैक साइड है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने थ्री के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और प्लस फोर फंदे एक्स्ट्रा डालेंगे। दस नंबर की सिलाई में हम इस पैटर्न को बना लेंगे और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। तो देखिए, फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। ये एक फंदा उल्टा बुना, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट ये तीन फंदों में हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए तीन फंदों को छोड़ेंगे और जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे हमने सिलाई डालनी है और एक फंदा बना लेंगे। ये देखिए एक फंदा बनाएंगे और फिर नेक्स्ट फंदा सीधा बुन लेंगे। नेक्स्ट फंदा सीधा बुना। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने, दो का एक करेंगे। ऐसे देखिए बैक साइड की तरफ से हमने सिलाई डाली और दो का एक किया। अब देखिए नेक्स्ट हम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे, तीन फंदे आगे करेंगे और देखिए जो स्पेस में हमने सिलाई डालनी है और एक फंदा बना लेना है। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, फिर देखिए नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे।
अब देखिए नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, तीन फंदे आगे करेंगे और देखिए स्पेस में हमने ऐसी सिलाई डालनी है, एक फंदा बना लेंगे। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा आएगा और नेक्स्ट हमने ये दो फंदे एक साथ बुनने हैं, दो का एक कर लेना है। अब लास्ट में देखिए धागा अपनी साइड करेंगे, लास्ट का एक फंदा उल्टा आ जाएगा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। नेक्स्ट फंदे हमने उल्टे बुन लेने हैं बैक साइड से। अब देखिए धागा पीछे करेंगे, लास्ट का एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, नेक्स्ट फंदे सीधे बुन लेंगे। ये देखिए जिन फंदों में पैटर्न था इनके ऊपर के फंदे सीधे आए और लास्ट में देखिए एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो, अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारा, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा। अब देखिए धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट इन तीन फंदों में हम पैटर्न डालेंगे। तो देखिए फ्रंट साइड की तरफ से एक दो तीन, इन तीन फंदों को छोड़ेंगे और फ्रंट साइड की तरफ से देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे बैक साइड के लिए और देखिए एक फंदा बना लेंगे। ये एक फंदा बनाया, ये देखिए, फिर देखिए पहला फंदा बुन लेंगे, ये पहला फंदा बुना, फिर इन नेक्स्ट इन दो फंदों को एक साथ बुन लेंगे। ये देखिए ये तीन फंदों में पैटर्न आ गया। आगे सेम प्रोसेस रिपीट होगा, धागा अपनी ही साइड रहेगा और फ्रंट साइड की तरफ से देखिए तीन फंदे छोड़ने के बाद देखिए सिलाई डालेंगे बैक साइड के लिए। फ्रंट साइड से हमने सिलाई डालनी है बैक साइड के लिए और एक फंदा बना लेंगे बैक साइड की तरफ से। देखिए ऐसे एक फंदा बनाया, फिर एक फंदा उल्टा ही बुनेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुन लेने।
ये देखिए, फिर नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से हम ऐसे सिलाई डालेंगे बैक साइड के लिए, ये देखिए, और एक फंदा बना लेंगे। ये एक फंदा बनाया, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने हैं, दो का एक कर लेना है, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा। तो देखिए बैक साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवन्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। तो देखिए यहाँ पे रिपीट रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे। अब नेक्स्ट फंदे हमने सीधे बुन लेने और लास्ट में देखिए एक फंदा उल्टा आ जाएगा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। बैक साइड से देखिए जो एट्थ रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इस तरह से हम अपने पैटर्न को रिपीट एंड शिफ्ट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.